ये है Apple Watch SE first generation 2020 में लॉन्च हुई थी। आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि क्या 2023 में आपको इसको खरीदना चाहिए, क्योंकि ये वाली स्मार्ट वॉच आपको बीस हजार रुपए के आसपास मिल जाती है। और इसको साथ ही साथ हम कंपेयर करने वाले हैं सेकेंड जनरेशन के साथ कि दोनों ही स्मार्ट वॉच में आपको कितना डिफरेंस मिल जाता है। सो गाइस चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, बात कर लेते हैं इसके बिल्ड एंड डिजाइन से। तो जैसे आप देख सकते हैं हर एक एप्पल प्रोडक्ट की तरह ये भी आपको काफी प्रीमियम बिल्ड के साथ आती है। यहाँ पे आपको डिजिटल क्राउन मिल जाता है जो काफी रेस्पॉन्सिव है और यहाँ पे आपको बटन भी दिया हुआ है इसी के अंदर। नीचे की तरफ आपको एक और बटन मिल जाता है, ये मल्टी फंक्शन बटन है, ऑन ऑफ आप इसको इसी से कर सकते हैं। साथ ही साथ इसको दबा के आप रिसेंट एप्लीकेशन को भी एक्सेस कर सकते हैं। दूसरी तरफ स्पीकर दिया हुआ है जिससे आप कॉल्स वगैरह को ले सकते हो। बैक की बात करें तो यहाँ पे आपको सफायर क्रिस्टल ब्लैक ग्लास मिल जाता है जिसपे आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। बात करें इसके बैंड की क्वालिटी की तो ये भी आपको काफी प्रीमियम क्वालिटी का मिल जाता है। ओवरऑल यहाँ पे आपको प्रीमियमनेस इस वाले स्मार्ट वॉच में मिल जाएगी। बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पे आपको दी हुई है 1.7 इंच रेटिना LTPO OLED display, जहां पे आपको 1000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाएगा। सो अगर आप इसको आउटडोर में यूज करना चाहते हैं तो डेफिनेटली यूज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको इस वाली स्मार्ट वॉच से नहीं होने वाली है। साथ ही साथ जो आइकन्स दिए हुए हैं और जो इसमें आपको टेक्स्ट दिखते हैं वो भी काफी पंची दिखते हैं। 326 ppi की पिक्सल डेंसिटी इसमें आपको मिल जाती है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पे आपको इनका खुद का एप्पल S5 processor मिल जाता है जो कि डुअल कोर प्रोसेसर है और इसमें आपको Watch OS 9 का सपोर्ट दिया हुआ है। इनिशियली ये वाले स्मार्ट वॉच Watch OS 7 के साथ लॉन्च हुई थी और अभी 9 पे चल रही है और आने वाले 2-3 अपडेट आपको इसमें और मिल जाएंगे। NFC दिया हुआ है, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिल जाता है, कंपास इसमें आपको इनबिल्ट मिल जाता है डायरेक्शन के लिए और इसमें आपको इनबिल्ट कैलकुलेटर भी दिया हुआ है। सो अगर आप टिप कैलकुलेट करना चाहते हैं रेस्टोरेंट पे तो वो भी आप कर सकते हैं। बात करें सेंसर की तो यहाँ पे आपको सारे सेंसर मिल जाते हैं। इसमें आपको जो हार्ट रेट सेंसर मिलता है वो काफी एक्यूरेट है, वहां पे आपको रीडिंग्स काफी एक्यूरेट मिल जाएगी। रेज टू वेक का फीचर इसमें आपको मिल जाता है, जैसे ही आप अपनी रिस्ट को घुमाते हैं तो आपको टाइम दिख जाएगा। बात करें इसके कुछ और स्मार्ट फीचर्स की तो इससे आप अपने फोन के कैमरे को कंट्रोल कर सकते हैं, म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिल जाती है जिनका आप रिप्लाई भी कर सकते हो। मेल्स वगैरह भी आप इसमें बहुत ही आसानी से देख पाओगे। इसमें आपको इनबिल्ट वर्कआउट ऐप मिल जाती है जिसमें आपको ढेरों वर्कआउट मिलते हैं जिनको आप वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ अलग से एक एक्टिविटी वाला ऐप भी मिल जाता है जिसमें आपको सारी एक्टिविटी के बारे में पता चल जाएगा कि आपने कितनी कैलोरी बर्न करी, कितने स्टेप्स वगैरह लिए और इसी से आप अपने दोस्तों के साथ कंपटीशन भी कर सकते हैं जिनके पास एप्पल वॉच होना जरूरी है और इस कंपटीशन वाले फीचर से आपके अंदर मोटिवेशन भी आता है। इसको पहन के आप स्विमिंग भी कर सकते हैं, फुल्ली वाटरप्रूफ है। इसमें आपको ई सिम का फीचर भी मिल जाता है, उसके लिए आपको सेलुलर वर्जन खरीदना होगा और उसके बाद आप अपने स्मार्टफोन को घर पे रख सकते हैं और सिर्फ इसी वाली स्मार्ट वॉच से आप कॉल्स वगैरह को अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ जो नंबर यूज होगा दोनों में ही सेम होगा, आपके स्मार्टफोन में भी और आपकी वॉच में भी। इसमें आपको टॉर्च भी मिल जाती है और साथ ही साथ वॉकी टॉकी का फीचर भी मिल जाता है, जिससे आप अपने फ्रेंड के साथ बात कर सकते हैं। दोनों के पास एप्पल वॉच होना कंपलसरी है और इसको सेटअप करने के लिए आपके पास आईफोन भी होना चाहिए, बिना आईफोन के आप इसको सेटअप नहीं कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि सेकंड जनरेशन से ये वाली स्मार्ट वॉच कितनी ज्यादा डिफर करती है। ज्यादा डिफर नहीं करती है, सिर्फ आपको प्रोसेसर में डिफरेंस मिल जाएगा। नई वाली स्मार्ट वॉच में आपको इनका एप्पल एस चिप मिल जाती है और ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट मिल जाता है, जबकि इसमें आपको सिर्फ ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया हुआ है। बाकी आपको ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप की चीजें दोनों स्मार्ट वॉच में आपको मिल जाएगी। बात करें बैटरी की तो इसमें आपको एक दिन का बैटरी लाइफ मिल जाएगा। अगर बैटरी हेल्थ की बात करें तो इसको यूज करते हुए डेढ़ साल से ज्यादा हो गए हैं और आप देख सकते हैं बैटरी हेल्थ 91% है और इस 91% पे मुझे इससे एक दिन का बैटरी लाइफ मिल जाता है। सो फाइनल वर्डिक्ट की बात करते हैं कि भैया बीस हजार रुपए खर्च करके क्या आपको इसको अभी भी खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए, तो आप डेफिनेटली खरीद सकते हैं। बीस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पे आपको ये बेस्ट स्मार्ट वॉच मिल जाती है आज के टाइम पे मार्केट में। सो आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं अगर आप इसकी बैटरी के साथ रह सकते हैं, अगर आप इसको डेली चार्ज कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हैं। अगर आपको चेकआउट करना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बेस्ट Buy link मिल जाएगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। और आपको कैसी लगी ये वाली स्मार्ट वॉच वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सो गाइस यस, 2023 में भी आप इस वाले स्मार्ट वॉच को खरीद सकते हैं। यही था इस वीडियो में, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए hashtag okay bye and be safe.